आइए स्टडी करते हैं भारत और बांग्लादेश का जो संबंध है उसके बारे में। इसके बारे में पहले कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं कि देखिए, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में जब भारत पाकिस्तान आज़ाद हुआ तब बंगाल का यह मुस्लिम बहुल क्षेत्र पाकिस्तान का हिस्सा बन गया और उसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाने लगा। और देखिए, बांग्लादेश के उदय के बारे में जानते हैं कि देखिए, बांग्लादेश का जो उदय हुआ 1971 ईस्वी के भारत पाकिस्तान युद्ध के साथ हुआ और 1971 से पहले इसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था, जैसा कि बताया गया। और बांग्लादेश को स्वतंत्र कराने में भारत ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और देखिए, जो भारत और बांग्लादेश की जो सीमा की लंबाई है वो चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लगभग है। और भारत और बांग्लादेश आपस में चौवन नदियां साझा करते हैं। देखिए, और आगे है कि बांग्लादेश की राजधानी जो है ढाका है और वहाँ की मुद्रा जो है टका है। तो चलिए चलते हैं नोट्स की तरफ और देखते हैं। यहाँ पे पहला पॉइंट है कनेक्टिविटी का मुद्दा। तो देखिए, यहाँ कनेक्टिविटी के मुद्दे के बारे में लिखा गया है कि पूर्वोत्तर राज्य जो है भूमि आवत क्षेत्र है, इसलिए भारत के लिए बांग्लादेश का निर्णायक महत्व हो जाता है। और ठीक ही कहा गया है कि विदेश नीति में पड़ोसी का कोई विकल्प नहीं होता है। देखिए, और वर्तमान में भारत बांग्लादेश मधुर एवं मित्रतापूर्ण संबंधों के कारण कनेक्टिविटी पर अत्यधिक बल दिया जाए जा रहा है, सॉरी अत्यधिक जो है बल दिया जा रहा है और जिसके निम्नलिखित उदाहरण हैं। देखिए, इसमें उदाहरण को ए पॉइंट दिया गया है और इसके बारे में देखते हैं कि कोलकाता और ढाका के बीच रेल सेवा और हाल में कोलकाता खुलना के बीच रेल सेवा आरंभ की गई है। देखिए, कोलकाता और ढाका के बीच और कोलकाता और खुलना के बीच जो है रेल सेवा आरंभ हो गई है। और नेक्स्ट चलते हैं, अगरतला और आखुरा के बीच रेल संपर्क का समझौता भारत की सिलीगुड़ी गलियारे पर निर्भरता को कम करेगा और कोलकाता पूर्वोत्तर राज्यों में प्रवेश अत्यधिक आसान होगा। देखिए, कोलकाता से अगरतला वाया ढाका तथा कोलकाता से गुवाहाटी वाया ढाका बस सेवा की आरंभ की जा चुकी है पहले से ही। और वर्तमान में बांग्लादेश के चिटगांव, देखिए चिटगांव तथा आशुगंज मोगला पतन का प्रयोग पूर्वोत्तर राज्यों में ट्रांसशिपमेंट सुविधा के लिए किया जा रहा है।
और नेक्स्ट है कि कोलकाता और पूर्वोत्तर राज्यों के बीच देखिए माल भाड़े के आवागमन के लिए पारगमन सुविधा की मांग की जा रही है, जिससे बांग्लादेश ने स्वीकार कर लिया है। परंतु बांग्लादेश के अनुसार जब तक तीस्ता नदी के पानी का आधा भाग बांग्लादेश को नहीं मिलेगा, तब तक बांग्लादेश भारत को पारगमन की सुविधा नहीं देगा। ट्रांसशिपमेंट की सुविधा जो है बांग्लादेश नहीं देगा भारत को। और नेक्स्ट आगे चलते हैं, देखिए तीस्ता नदी जल विवाद। तीस्ता नदी जल विवाद क्या है, तीस्ता नदी के बारे में जान लेते हैं कि देखिए तीस्ता नदी जो है सिक्किम के जेमू ग्लेशियर से निकलती है और वह बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है। देखिए तीस्ता नदी जो है सिक्किम के जेमू ग्लेशियर से निकलती है और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है। तो देखिए तीस्ता नदी जल विवाद के बारे में स्टडी करते हैं। देखिए दक्षिण एशिया में राज्यों के बीच विवाद की जो प्रकृति में बदलाव देखा जा रहा है और नदी जल विवाद अनेक देशों के बीच विद्यमान है। भारत बांग्लादेश के बीच में चौवन नदियां साझा साझी है। देखिए साझा करते हैं चौवन नदियां, जैसा कि पहले बताया गया है, जिसमें ब्रह्मपुत्र, गंगा, तीस्ता सबसे बड़ी नदियों के रूप में उल्लेखित हैं। देखिए बांग्लादेश में जो है ब्रह्मपुत्र, गंगा, तीस्ता जो है सबसे बड़ी नदियों के रूप में उल्लेखित हैं। और आगे देखते हैं, देखिए दूसरा है तीस्ता नदी जल विभाजन के लिए उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में एक अंतरिम समझौता किया गया, जिसके अनुसार नदी के पानी का उनतालीस प्रतिशत भाग जो है भारत को प्राप्त होगा तथा 36 प्रतिशत बांग्लादेश के लिए उपलब्ध होगा और जो शेष 25 प्रतिशत मुक्त प्रवाह के लिए छोड़ा जाएगा। और तीसरा पॉइंट है इसमें कि जल बंटवारे के लिए भारत ने एक नवीन समझौते का प्रस्ताव किया है, जिसके अनुसार भारत को नदी जल का देखिए 25 प्रतिशत बांग्लादेश और सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत प्राप्त होगा और शेष 20 प्रतिशत मुक्त प्रवाह के लिए छोड़ा जाएगा। और देखिए इसमें जो है बांग्लादेश का पक्ष है, उसके बारे में बताया गया कि बांग्लादेश का पक्ष क्या, बांग्लादेश नदी जल के आधे हिस्से की मांग कर रहा है, जबकि भारत में संघीय शासन है और जल राज्य सूची का विषय है, इसलिए पश्चिम बंगाल सरकार के सहमति के बिना राजनीतिक रूप में यह समझौता संभव नहीं है। तो देखिए इसके निष्कर्ष के बारे में देखते हैं कि क्या निष्कर्ष है इसका, कि वर्तमान में भारत बांग्लादेश संबंध अत्यधिक मित्रतापूर्ण एवं मधुर हो चुके हैं और पारगमन मार्ग भारत के लिए अत्यधिक उपयोगी है, इसलिए पानी के आधे हिस्से देने पर विचार किया जा सकता है।
और देखिए इसका इकोनॉमिकली जो रिलेशन है उसके बारे में देखते हैं कि भारत बांग्लादेश का आर्थिक संबंध क्या है। देखिए इसमें भारत बांग्लादेश का आर्थिक संबंध के बारे में यहाँ पे पहला पॉइंट है कि दक्षिण एशिया में व्यापार वाणिज्य को बढ़ावा, बढ़ाना, सॉरी, बढ़ाना विदेश नीति की प्राथमिकता है। देखिए दक्षिण एशिया में व्यापार वाणिज्य को बढ़ाना विदेशी नीति की प्राथमिकता है। और दूसरा है कि दोनों देशों के बीच लगभग छः बिलियन डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार है, जिसमें बांग्लादेश को ज़बरदस्त व्यापारिक घाटा है। देखिए दोनों देशों के बीच जो है लगभग छः बिलियन डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार है, जिसमें बांग्लादेश को ज़बरदस्त व्यापारिक घाटा है। और तीसरा पॉइंट है इसमें कि इस व्यापार घाटे को संतुलित करने के लिए भारत के द्वारा कई उपाय किए जा रहे हैं। देखिए व्यापारिक घाटे को संतुलित करने के लिए भारत के द्वारा कई उपाय किए जा रहे हैं, जिसमें एक पॉइंट है यहाँ पे देखते हैं ए बी करके दिया गया है कि बांग्लादेश को आर्थिक सहायता प्रदान करना, और दूसरा जो है बांग्लादेश की अनेक वस्तुओं को भारत में शुल्क मुक्त आयात की सुविधा उपलब्ध कराना। देखिए बांग्लादेश की अनेक वस्तुओं को भारत में शुल्क मुक्त आयात की सुविधा उपलब्ध कराना। और इसमें तीसरा सी पॉइंट है कि भारत के अनेक निजी कंपनियों यानी कि रिलायंस अडानी को निवेश को बांग्लादेश में प्रोत्साहित करना। देखिए और डी है इसमें कि भारत और बांग्लादेश के बीच बेहतर कनेक्टिविटी के कारण भविष्य में व्यापारिक संबंध और बेहतर होंगे। देखिए भारत और बांग्लादेश सीमा प्रबंध का जो मुद्दा है उसके बारे में देखते हैं। इसमें पहला पॉइंट भारत बांग्लादेश सीमा प्रबंध का मुद्दा जो है, इसमें पहला पॉइंट बताया गया है कि भा जो बांग्लादेश भारत की सुरक्षा के लिए प्रत्यक्ष खतरा नहीं है, परंतु सुरक्षा की सर्वाधिक और गैर परंपरागत चुनौतियाँ बांग्लादेश से आ रही है। जैसे बांग्लादेश से आने वाले अवैध घुसपैठी के कारण देखिए यहाँ पे जननांकीय आंकड़े में भारी फेरबदल हो रहे हैं। देखिए यहाँ पे देखिए गोलपाड़ा, धुबरी, नलबारी जैसे क्षेत्रों में स्थानीय लोग अल्पसंख्यक बन गए हैं और घुसपैठियों का बहुमत स्थापित हो गया है। देखिए जिसमें पूर्वोत्तर क्षेत्र में गंभीर सांस्कृतिक, आर्थिक एवं नृजातीय संघर्ष उत्पन्न हो गया है। देखिए असम त्रिपुरा में यह समस्या अधिक गंभीर होती जा रही है। और इसको थोड़ा सा कर लेते हैं और देखिए इसके आगे स्टडी करते हैं कि पूर्वोत्तर राज्यों के अलावा देखिए बांग्लादेश से आने वाले अवैध घुसपैठी समूचे भारत में फैल गए हैं, जिनका भारत विरोधी ताकतों द्वारा भारतीय सुरक्षा के विरुद्ध आसानी से प्रयोग किया जा सकता है। और देखिए इसका समाधान क्या है। देखिए समाधान ये है कि बांग्लादेश के आर्थिक विकास में सहभागी की भूमिका का निर्वाह करना चाहिए और बांग्लादेश को ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक सहायता देने की आवश्यकता है।
और दूसरा पॉइंट इसमें है कि भारत बांग्लादेश की सीमा पर केवल दो बटा तीन भाग बाड़ लगाया गया है और नदियों के परिवर्तित प्रवाह एवं प्रतिकूल अवस्थिति के कारण अभी भी बाड़ लगाने में परेशानी हो रही है। और देखिए तीसरा पॉइंट है कि भारत बांग्लादेश सीमा के आसपास देखिए अत्यधिक घनी आबादी है, इसलिए सीमा क्षेत्र के पाँच से दस किलोमीटर के बीच भूभाग को आबादी रहित क्षेत्र के रूप में विकसित करने की आवश्यकता है, जिससे आसानी से नियंत्रण हो सके। देखिए इसका निष्कर्ष क्या है, इसको देखते हैं कि पूर्व पूर्वोत्तर क्षेत्रों की विशिष्ट सांस्कृतिक भौगोलिक स्थिति को देखते हुए देखिए अवैध घुसपैठ को नियंत्रित करना आवश्यक है और पूर्वोत्तर क्षेत्रों के लिए बांग्लादेशी अथवा भारत के किसी अन्य भाग से देखिए जाने वाले व्यक्ति या आने वाले व्यक्ति को स्वीकार नहीं करे किया जाता है और अतः इस समस्या को धार्मिक या राजनीतिक रूप में देखने की आवश्यकता नहीं है। देखिए बांग्लादेश में रोहिंग्या मुद्दा क्या है, देखिए इसके बारे में स्टडी करते हैं कि बांग्लादेश में रोहिंग्या मुद्दा क्या है। देखिए भारत का दृष्टिकोण क्या है इसमें इसमें पहला पॉइंट बताया गया है कि भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ शरणार्थी देखिए अभी समय पर हस्ताक्षर नहीं किया है। इसके बावजूद शरणार्थियों के मामले में भारत का रिकॉर्ड सकारात्मक और उदारवादी रहा है, क्योंकि तिब्बती शरणार्थियों को भारत में रहने की अनुमति दी गई है और देखिए तमिल शरणार्थियों को भी निवास कर रहे हैं। बांग्लादेश से आने वाले चकमा शरणार्थी रुके हैं। देखिए बांग्लादेश के जो शरणार्थी हैं भारत में उन्हें चकमा कहा जाता है, परंतु रोहिंग्या शरणार्थी को भारत में आने की अनुमति नहीं दी जा रही है। और आगे देखते हैं मुद्दे के बारे में डिस्कस किया गया है यहाँ पे कि भारत बांग्लादेश संबंध के बारे में बताया गया है कि क्या मुद्दे हैं इसके बारे में कि देखिए वर्तमान में भारत बांग्लादेश संबंध अत्यधिक मधुर एवं मित्रतापूर्ण है, इसलिए बांग्लादेश में आने वाले रोहिंग्या शरणार्थियों के लिए भारत में मानवीय आधार पर देखिए खाद्यान्न की सुविधा दी, लेकिन रोहिंग्या शरणार्थियों को भारत में आने की अनुमति नहीं दी। और भारत म्यांमार संबंध के बारे में जानते हैं। देखिए भारत म्यांमार के बीच अत्यधिक मित्रतापूर्ण एवं मधुर संबंध है, इसलिए रोहिंग्या शरणार्थी मुद्दे पर भारत के द्वारा म्यांमार पर दबाव नहीं बनाया गया। यद्यपि बांग्लादेश के द्वारा म्यांमार पर दबाव बनाने का अनुरोध किया गया। देखिए विश्व जनमत एवं चीन का प्रतिक्रिया क्या है, इस पे देखते हैं कि देखिए चीन म्यांमार प्रमुख सामरिक मित्र हैं।
इसलिए चीन के द्वारा रोहिंग्या के मुद्दे पर पूर्णतः म्यांमार का समर्थन किया गया है। और देखिए आगे, इसलिए भारत ने भी म्यांमार पर किसी प्रकार के दबाव का प्रयोग नहीं किया। यद्यपि संयुक्त राष्ट्र संघ ने के द्वारा इस नृजातीय सफाया या मानव नरसंहार का नाम दिया। मानव अधिकार या सुरक्षा सुरक्षा का मुद्दा क्या है, इसके बारे में देखते हैं। देखिए, मानव अधिकार कार्यकर्ताओं तथा राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग द्वारा उच्चतम न्यायालय के समक्ष रोहिंग्या को शरण देने के लिए याचिका दायर की गई, परंतु संघ सरकार के द्वारा सुरक्षा के आधार पर इन्हें शरण देने से इनकार कर दिया गया। सरकार के अनुसार भारत में पहले से ही बड़ी संख्या में बांग्लादेश के अवैध शरणार्थी, इसलिए रोहिंग्याओं को <clears throat> शरण देने में व्यवहारिक समस्या उत्पन्न होगी। और <clears throat> आगे देखते हैं, पंथ निरपेक्ष राष्ट्रवादी एवं धर्मवाद धार्मिक कट्टरवादी के बीच संघर्ष क्या है, इसके बारे में देखते हैं। देखिए, पहला पॉइंट इसमें बताया गया है कि बांग्लादेश का निर्माण पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक, देखिए यहाँ पे माओवादी विचार, समाजवादी विचारधारा के आधार पर किया गया। देखिए, बांग्लादेश का जो निर्माण है पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक समाजवादी विचारधारा पर किया गया, परंतु धार्मिक कट्टरवादियों के द्वारा के द्वारा जो इसका सामाजिक विचारधारा जो सदैव विरोध किया गया और जमात ए इस्लामी के द्वारा बांग्लादेश निर्माण के समय बांग्लादेश निर्माण के समर्थकों की भारी पैमाने पर हत्या की गई। और वर्तमान में बांग्लादेश में होने वाले, देखिए, गुलशन कैफे का आतंकी हमला बांग्लादेश के लोकतंत्र के लिए एक, देखिए, नवीन चुनौती है, एक नया चुनौती है। देखिए, शेख हसीना के द्वारा बांग्लादेश में पुनः पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक विचारधारा को सुदृढ़ करने का प्रयास किया गया। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय की स्थापना के द्वारा युद्ध अपराध में शामिल व्यक्ति को दंडित करने का भी कार्य किया। देखिए, और यह उल्लेखनीय है कि पाकिस्तान के द्वारा संचालित आतंकवाद यानी सीमा पर आतंकवाद से भारत एवं बांग्लादेश दोनों के लिए साझे खतरे हैं। और <clears throat> देखिए, यहाँ पे क्वेश्चंस किस टाइप के राइज हो सकते हैं और किस तरह के जो प्रश्न है वो बन सकते हैं, इसके बारे में देखते हैं। देखिए, यहाँ पे पहला प्रश्न है कि बांग्लादेश के साथ संबंध भारत के देशी सुरक्षा एवं विकास, देखिए यहाँ पे विकास रणनीति को किस प्रकार प्रभावित करते हैं, विवेचना कीजिए।
और दूसरा है यहाँ पे कि बांग्लादेश में राष्ट्रवादी एवं कट्टरवादी विचारों के बीच संघर्ष के देखिए भारत पर प्रभाव की विवेचना कीजिए। इस संदर्भ में भारतीय अनुक्रिया का भी उल्लेख कीजिए। और तीसरा प्रश्न है हमारा यहाँ पे कि भारत बांग्लादेश के संबंध भारत के लिए किन मायनों में महत्वपूर्ण है और क्या आप इस बात से सहमत हैं कि दोनों की सुरक्षा चिंताएं भी साझी है? इस पे विवेचना कीजिए या इसको उल्लेख कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।